एक उवंकार सतनाम करता पुरक निर्वहो निर्वेर अकाल मूरत अजुनि सेपं गुर परसाद जाप आद सच जुगाद सच एपी सच नानकु होसी पी सच जिना सास गिरास ना विसुरे हरनामा मनमांत तन से से नानका पुरन सोई संत तन से से नानका पुरन सोई संत वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते साहिब आलम ज्यान सरूप चवर चतर तकद मालिक जुग जुग अटल तन तन आद सत्गुरू श्री गुरू गरंथ साहिब महराज जीयांदी अपार बक्षिश हो रही है सत्गुरू पात्षा जीयांदे दरू करू वर्साए होई महान महापुर्ख दम्दमी तक्साल दे बार्वें और तेर्वें जत्यदार गुर्मत विद्या दे मारत अंड ब्रह्म ज्यानी महापुरूख शरीमान संत ग्यानी गुरु बच्ण सेंग जी खाल्षा पिंडौछा पिंडौख पिंडूरूख मिध्ध यादन मनोंद्या हुए सत्गुरू पात्षा जीयांदे सनमुक संगत रूप विचपा हाजरी पर रही है साथ संग जीयो ऐसे तत बेते पर उपकारी महापुरुखांदे पर थाए सत गुरु पाध्षा जीया ने अम्रत मैं बानी अंदर बचन कही ने कि जो इस तरह दा संसारक जीवन बतीत करनवाले गुरुमक जानहन उना दी शुभा लोक ते पर लोक विच है जो किछ कर है सोई प्रभ मानने है ओई राम नाम रंग राते तेनकी सुभा सब नी थाई जिन प्रभ के चरण पर राते मेरे राम राए हर संता जेवड ना कोई मारा केंदे ऐसे महातमा पुर्खांदे बराबर कोई नी है क्योंकि उना दा जीवन ऐसा है सारा जीवन उना दा समर्पत होंदे परपकारी होंदे और ऐसे तत्वेति महापुर्खांदे परथाई बिद्वानने के है केंदे किम बहुत केन शरभग्या ब्राम बोद जनिम प्रती विश्वं भरापी सकला कृतार था तीन जायती केंदे इस तरह जीवन दी सफलता वास्ते जा कुछ सिख्या लेन वास्ते जा अपने पले वास्ते ऐसे गुर्मुखांदे ब्रह्म ज्यानियां दी विचारो ना दी उस्ततो ना दी वड़याईया पंकर देयां पर केंदे ऐसे महापुर्खांदा जीवन है जावना दा परवकार है उना दे गोण उना दी वड़याईयां कहिया नी जा सकते हैं बहुत केन सरभग्या, ब्राम बोध जनिप्रती, इस तरह ने जड़े ब्राम ग्यानी आत्म ग्यानी महापुरुक होंदे ने, कि बहुत केन, केंड़े उनना बारे बहुत कुछ ने किहा जा सकता, वना दे गोणो Wak यह वड़े आईया आगाई等े पर्वुकार इतने हुं दी तो कहने विश्वंभरा पी सकला किरतार था कहने ए साच है कि जिस विश्वंभर नाम है तरती दा कहने जिस तरती दे जिस ताह था जिस इस अलाकेश ऐसे महापुर्खाना अवना हंदा है उसारी तर्थी जड़ी है सफल हो जान दी है विश्वम भरापी सकला कृतार था तेन जायती इसलिए विदवान महापुर्खाने लिखिया है केंदे तेन सहस्तर मैं सब सुख खानी दुरलब ब्रामलीन बिग्यानी केंदे जड़े ब्रामन देवेच लीन हंदेने आत्म ग्यानी तातवेते महापुर्खने उस संसार वेच बड़े दुरलब ने उस सब थावां ते सानूने मिल दे जिस तरह पंड़त हर द्याल जी दाएक बचन है केंदे जिस तरह हर एक थावां ते हर एक जगा ते सानू एक उज दुरलब वस्तुआं प्रावत ने हुंदी है केंदे इस से तरह सांतना पुरपुर माहें हर एक थावां ते हर एक जगा ते हर एक पेंड़ नगर शेहर विच ऐसे महापुर्ख ब्राम ग्यानी सानूनी मिल दे को बड़े विरले ने है जगा में ह। hm khandi यह विरले क एक हर तो कुरोड़ां दे विच ने है एसे महापुर्खः ने बारे सानू प्राचीन साहित विच ओ और ब्राम ग्यानी गुर्म खा विद्वाना दी लिखट विच ओ ऐसे महापुर्ख खाना जीवन प्रावत हुंदे केंदे नर सहस्तर मैं शुनो पुरारी को एक हुए द्राम ब्रात धारी केंदे एहुजी जड़े ब्रहम गयानी महापुर्ख हुंदेने बड़े विरली विरली हर्थानी केंदे जिस तरह मानलो के एक थान ते हजार व्यक्ती बैठा है सहस्तर दा हजार केंदे एहुजानो के जिमें किसी जगा ते एक हजार व्यक्ती बैठा है न उस एक हजार व्यक्ती दे विच्चों इस सारे एक हजार व्यक्ती ही तरमीनी हुंदे हजार व्यक्ति दे काठ विच्चों केंदे एक व्यक्ति जेड़ा है असल विच्च तर्मनू कमाण वाला तर्मनू समझन वाला सानू मिलेगा क्योंकि ये नहीं है कि जे सौ बंदा बैठा है ते सौ दा सौ इतर मी है हजार दे विच्चों हजारी तर मी है ए उन्हा तर्मिया ने विद्वाना ने महापुर्खा ने नचोड कड़े है तातकड की दसे है नर सहस्तर मैं सुनो पुरारी को एक हुए ध्राम ब्रातदारी के लिए हजार व्यक्ति दे विच्छों सानू एक व्यक्ति बड़ी मुश्किल नाल मिलेगा जेड़ा तर्मनू समझन वाला तर्मनू ताहरन करन वाला तर्मनू जीवन वेच कमाण वाला हुएगा को एक हुए ध्राम ब्रातदारी फिर केंदे इस तो अग्ये इस तरह लिए जेटे तर्मी लोग ने जेड़ा हजार विच्छों एक तर्मी सानू मिलेगा है इस तरहां दा केंदे जड़ा तर्मी व्यक्ति है वो एक हजार तर्मी व्यक्ति बैठा होई ते उना दे विच्छों विशय वे मुक्त बिराग रत होई केंदे विशयां दे विच्छों मुक्त ते बिराग अवस्था वे जुड़िया होई उना हजार तरमिया विचोंसानों एक मिलेंगा नर्स हस्तर में सुनों पुरारी को एक होई द्रम बरत द्हारी धर्म सील कोट कमें को विशे विमुख विरागरत हो कोट बराकत मद शुरूत कहें फिर केंदे इस तरह दा जड़ा बरागी है वो केंदे एक कुरोड बरागी बैठा होई एक कुरोड बरागी बरागी वी जो आतमक वस्था बड़ी उची वस्था है बराग की है के काक बेश्ट सामजे गने बीत रागते लोक केंदे ब्रह्मा इंदर आद के जिनने वी श्रीर दे पोगने उना नू कांदी विष्टा वांग वियर्त सम्झ लेना संसार दे पोगन विशियान त्याग देना शरीर दावी मो पदार्था दावी मो छुट जाना और ऐसा जीवन सानू महापुरुखान दा परापत हुंदे शरी महान संत गयानि गुर्बजन सेंग जी खाल सा महापुरुखान दे एक विद्यार थी महापुरुखान दस्या केंदे महापुरुखान दा जीवन किनना बहरागी किनना त्यागी सी केंदे कि सम्झ असी आप देखिया कि ताक्त शरी दमदमा शाय भिखे जो मस्तु वान वाड़े महापुर्खाँ अस्थान है उत्थों केंदे महापुर्ख तखसाब नू आ रहे सन केंदे आओधिया रास्ते वेच एक निहांग सिंग मिलिया ते उस निहांग सिंग ने फते बलाई महापुर्खान शरी मान संद ग्यानी गुर्बजन संग खालसा महापुर्खान ने किया कि हाँ जी फौजों के में हो चड़दी कला है होर सड़ा हो किसे वस्तूदी लोड़ होए कोई चीज चाही दी होए ते जरूर हुकम करे हो महापुर्खान शरी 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 क्यों मापुर्खाने उसे वेले बढ़ए पने गल्धा चोड़ा, रस्ते वीच इला के उसने अंग संगनों देदेता, ते उसे वेले सिंग ने बढ़ए मापुरखानों पहना ये उर्का न पहनायाद। शुए त्याग यह बैराग ऐसा परपुकारी जीवन ऐसा महान पवित्र जीवन तो विद्वान केंदे ने हो जी जड़े मापुर्खने कुरूडां विचों एक ने इस तरह दे कुरूडां विचों नर्स हस्तर मैं सुनो परारी को एको द्राम ब्रत धारी हजारां विचों एक तर्मी होंदे ते इसी तरह सेंकडे तर्मीयां विचों एक बैरागी होंदे कोट बरक्त मद शृत कही विशे विमुक बराग रत लही और इसी तरह केंदे फिर कुरूडां बैरागीयां विचों एक ग्यानी होंदे कोट बरक्त म्रद शृत कही समक ज्ञान सुक्रत जगल है ज्ञान वंत कोटन मैं कोहू जीवन मुकत केंदे फिर कروडा ही बेरागीां दी विचो हूँ एक आतम ग्यानि करोडा आतम ग्यानियां विचो हूँ चेंदे एक ब्रम ग्यानि हुं दाहिए इस करके तिन सहस्तर में सब सुखकानी दुरलब ब्रम लीन ब्रम ग्यानी केंदे इस तरह सेंकड़ें दे विचों एक तर्मी है और सेंकड़े तर्मीयां विचों एक बैरागी है कुरोडा बैरागीयां विचों एक ग्यानी है और कुरोडा ग्यानियां विचों एक आत्म ग् इसकर कि सद्गुरु सचे पाथ्षा जी पवित्र बाणी अंदर केंदे ने कि जग में उत्म कांडी है इस तरह दे परपकारी संसार विच विरले ने ते उत्म ने उना दे गिंदती भौती नी है संसार दे पले वास्ते संसार विच परगट होंदे ने स्वापना सारा जीवन श्री मानसंद ग्यानी गुर्बजन संग जी याने श्री मानसंद ग्यानी करतार संग जी खालसा जी याने देश वास्ते कौम वास्ते समर्पत किता है पिंडान देविच शेर देविच विचर विचर के सत्गुरा दी अमर्त बानी दी कथा सुझाई है तो सा संगर जी महापुर्खा ने आद शिरी गुरु गर्ण सैफ जी डी जो कथा किती है नगरा देविचे विचर के तो सताई वार गुरु ग्राण सेव जी दी कथा संपूरण उना ने संगतानों सुनाई है ऐसा परपुकारी ऐसा महान पवित्तर होना दा जीवन है और उना दे रसनातों सुने होई बचना दा असर देखो कैसा है कई वारी मैं जिकर करदा है कि आज़दे समें एक विदवान स्टेज तो भी कथा सुना रहे सं वो केंदे आज़दा समाय होजिया है कि जदों कोई वी विदवान कोई परचार कोई संत महात्मा कथा करके समावती करदा है केंदे उस वेले पुराने समेच की हुंदा सी के लोग उस विदवान नो आपने कारवेच जा महापुर के परचार कनो आपने कारवेच ले जाके ना बड़ा अदब सतकार करदे सी और वना दे मान वेच कोई ख्याल हुंदा सी किये ना कोड़ों कोई गुर्मत दा ज्ञान कोई गुर्मत दी विचार हो सिक히े, कोई सम lighter केपने अजदाज़ा समाई हो जहाए केपने ग्यान बढ़ा हो चुका है मना ती शुबहाव ऐसा हो चुका है ऐसा शुबहाव बंगले केपने जदों सुमावती हुन दी है ते बहुत सारे लोग ए apostle ग्यानी जदर आयो तो आनों कुछ दसना है केंदे वो समा सी जदो केंदे सी कुछ पुछणा है और केंदे यह हुजिया समा केंदे तो आनों कुछ दसना सी तो जिया गाले जड़ी यहों कीती यहों नहीं है इस तरह है शो महापुर खान दी रसना तो जो कथा दा चरना वगदा है सास अंगज एक बज़ूर्ग मैंनो मिलिया सी मैं ते चौंक विखे पुरातन समें दी गल है उस वेड़े दास हो थी रहनदा सी वबड़ा नेतनेमी ते कदे भी उने कथा तो नागा नी सी पाया ते मैं ते चौंक तो काफी दूर हो दा पेंड़सी सैकल ते हारो जा हो दासी वबज़ूर्ग नो मैं क्या हमारा तो अड़ाए हो जीवन इना प्यार इना सेद के तो हनो के में प्राबत होई है इनी लगन के में लगी है वबज़ूर्ग ने फिर दिज़ूर्ग कहना मेरी नाले कटना वापरी ओकेंदा कि मैं पहला जो बड़ा निशाई ते विशाई सी और बड़ा तरकवादी सी और मेरा ख्याल है सी कि कोई संत कोई महातमा कोई महापुर्ग नी हुंदा इस करके मैं उराबदे भी कोई बहुता यकीन नहीं सी ओकेंदा जदो मैं सुझे आना कि पिंडरावाले जड़े संत ने संत गुर्भजन सेंगो साड़े सी लाकेज आ रहे ने उनना ने ते कथा करनी दिवान सजोने ने ओकेंदा फर मैं भी तियारी कर ली मैं मैं मान वीची ख्याल बना लिया कि संत जदो ओन गे ने ननना है कोई एहो जी अंगलाँ बता करनी आने ते मैनु यकीन ए मेरी गल्दाव जवाब ने दे सकना एहो जी मेरे कुल तरक है एहो जै मेरे कुल लुकता है एहो जै ग्यान है ओकेंदा जदो मेनु पता लग गा है कि जड़े पेंड़ वेच संता ने अवना सी मैं भी चले गया, तो मैं थोड़ा जा लेट हो गया, उती जा के पता लगा कि संता हुन कथा कर लग पहने, ते जदो कथा दी समापती हो वेगी, उदो योना नाल में अपने वचन बिलास करांगा, वो कि अधा मैं मान वीच ख्य मेरे मान वीच कोई शंका, कोई स्वाल बाकी नी सी रहा, जड़ा में उना नो पुछ दा, उना ने कथा वीची सारे शंके दूर कर दे, उना दी कथा दा ऐसा प्रभाव, ऐसा ग्यान ऐसा असर, उना दी बंदगी दा प्रभाव है, वो कि अधा उस दिन तो बाद में नशि माली नी कह सकिया, एहो जा महापुर्खा दा जीवन, एहो जी उना दी रसना तो उचारन होई बचन ने, ति आज दे समया पा किसे नू पोच्छ देया ना, कि पाई आज एड़ा तिरा स्वाल है, आज एड़ा तू शंका कर रहे हैं, तो नू कित्थों होया है, वो केंदा जी मैं फुलानी दी कथा सुनी सी, कथा सुन के शंका पैदा हुए, देखो ना, महापुर्खा दी कथा सुन के शंके दूर उन्देशन, ति आज दी कथा सुन के शंके पैदा हुंदे ने, एही उना ब्रह्म ज्यानी महापुर्खा दी जीवन दा, उना दी बंदगी दा, उना दे ग्यान दा असर है हजूर सचे पाध्षा जी माहराँ राज किर्पाकरन ऐसे विद्वान मापुरकांधी ऐसे ब्रह्म ग्यानी मापुरकांधी अमर्त पवित्र जीवनी नो आपा वीचारिये उना दे जीवन वाले شुब गुन सानु वी साधे जीवन वेचे प्रापतो होवन ऐसे मापुरुखादी अमरत कथानों सुनके साधे मनुखा जीवन सफलोवे एदात गुरुचरणा वेचे आपा मंगनी है हजूर सचे पाथच्छा जी महराज किरपा करन जितना किसमा सध्गुरा ने बक्षिश कीता है गुरुचरणा चाहाजरी पर दियां ऐसे विद्वान मापुरुखानों ब्रम ग्यानियन वापाँ याद कीता है सध्गुरुजी किरपा करन उना वरगा जीवन सानों प्रापतो होवे बीचार कार दियां साथ संगजी बेंत पुलना हू जान दिया ने सध्गुरु साहब और गुरु की संगत बक्षिशन योग है हुएंं पुलना है ए कैमा अग्यतों समत बक्षिशन इतनी आँ बेंतिया परवान करनी है बलाहु जी फते वाहि गुर्जी का खालसा वाहि गुर्जी की फते